तो दोस्तों आपने इंट्रो देखा उसी तरीके से आपके मोबाल में भी वर्क करने आला है तो सबसे पहले आपको सेंटर पैनल को ओपन करना है जो की प्लेस्टोर पर आराम से मिल जाएगा अगर नहीं मिलता है तो मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दिया है तो सबसे पहले इसे on करते हैं, on करने काथ control center को on करने काथ आपको back आना है और back आने काथ कुछ settings करना पड़ेगा, वो मैं आप लोग को पहले बता देता हूँ यहाँ पर सबसे उपर जो on है, on का option है, उसे एक बार हरे पर set करना है वो red पर होगा, उसे हम green पर select करते हैं, उसके बहुत सारे settings करना पड़ेगा वो मैं आप लोग को one by one बता देता हूँ, यहाँ पर size के उपर आना है और size को कुछ ऐसे select करना है, कुछ ऐसी settings करना है, right और green color में और सभी settings ऐसी करना है, उसके बहुत हम color करना है, और color में भी same setting करना है और position में भी same setting करना है, वो आप त्यान से देखना कौन से setting कहा करनी है उसके बैगरांड पर आते हैं, और आपको transparent रखना है, इसे allow करना है और allow करना है, हमारी setting के process से खतम हो जाते हैं, बाद में आप लोगों को 2-3 setting करना पड़ेगा तो सबसे पहले आपको यहाँ से right से left तक scroll करना है, और scroll करने के बाद वो central panel आपके इस तरफ शोग हो जाएगा यहाँ पर rate करना है के पूछ रहा है, आप इसे never कर दीजेगा और never करने के बाद आप जैसे right से left तक scroll कर गए तो आपके सामने central panel ओपन हो जाएगा और इसमें जो भी functions दिये जाते हैं, वो सभी iOS जैसे work करते हैं, जो कि आपके Android मोबाल में आराम से work करेंगे यहाँ पर आप allow करना है, और allow करने के बाद आप one by one इसे trial कर देते हैं, जैसे हम torch open करते हैं, तो torch भी लग चुका है अब आपको नहीं दिखाई देता होगा, क्योंकि मैं वीडियो बना रहा हूँ, यहाँ पर हम calculator open करते हैं, अब जैसे calculator open करते हैं, तो आपको यहाँ पर allow करना है, या तो इसे on करना है, इस calculator को on करना है, जैसे आप on करोगे और दोबारा उसे try करोगे, तो definitely वो calculator भी on हो होता है, यहाँ पर जो भी settings आप लोगो, जो भी function से वो सभी work करते हैं, बिल्कुल ios जैसे, आप shop हो जाओगे यह करना के बाद, मैं खुद इसे use करता हूँ, इसलिए आपको suggest कर रहा हूँ, okay, तो सबसे पहले, उसके बाद हम दूसरे setting कर देते हैं, यहाँ पर on off, music, आप music वगर सब कुछ set कर सकती है, यहाँ पर मैंने music को भी trial करके दिखा दिया है, आपको यहाँ पर जैसे select करता हूँ, और फिर से एक बार music पर आतो, music भी on हो जाता है, literally, और उसके बाद देखो, यहाँ पर मैं right से left स्क्रोल करता हूँ, तो यहाँ पर हमारा center panel open होता है, काफी कमाल की application है, आपको एक बार जरूर से try करना चाहिए, अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर तो चाल को subscribe कर दो, और comment भी आप लीग देना कुछ और ट्रॉपिक का नाम में, उसके बाद भी वीडियो बना दूँगा, तो I hope आप लोगो आयो का, तो मिलते हैं फाल नेक्स वीडियो केंदर, बाइ-बाइ and टक्क्यार